हेलो बच्चों आज हम देखने वाले हैं about class 12 syllabus of physics तो physics का class 12 का जो RBSC का syllabus है आज मैं वही discuss करने वाला हूँ क्योंकि RBSC के syllabus में NCIT syllabus अभी 12th class के लिए apply नहीं हुआ है तो RBSC का syllabus है वो कुछ इस तरह से है बच्चों जो हमारी first unit है that is electrostatics electrostatics में जो हम पढ़ेंगे उसमें जो first chapter आएगा वो हमारे पास आएगा अगर हम यहां आगे बढ़ेंगे और थर्ड चेप्टर के बारे में बात करेंगे तो वह होगा electric potential और वहीं पर हमारे पास जो fourth chapter आएगा जो इसका लास्ट चेप्टर आएगा वो होगा electrical capacitance बचों यहां जो हमारा second unit है उस second unit का नाम है current electricity current electricity में हमारे जो first chapter आएगा वो होगा electric current यानि कि बच्चों जो हमारा third unit है third unit का name हमारे पास है magnetic effect of electric current और magnetic effect of electric current में जो हमारे chapter है chapter number यानि कि आपके पास chapter number seven वो भी same है magnetic effect of electric current ठीक है बच्चों जो हमारे पास में fourth unit है fourth unit का name हमारे पास है magnet and magnetic properties of material यहां पर fourth unit जैसा कि आप देख सकते हैं इस fourth unit में लिखा हुआ है इसका जो chapter है यानि chapter number eight उसका name just same ही है आप्रोक्स magnetism and properties of the magnetic substances ठीक है तो बच्चों हमारा जो fifth unit है fifth unit का name है हमारे पास electromagnetic induction and alternating current देखिए इसमें हमारे पास में दो चैप्टर आएंगे chapter number nine and chapter number ten जिसमें से हमारे पास में 9 चैप्टर का नेम इसका first name के according है यानि electromagnetic induction and जो tenth chapter है उसका name उसके according है alternating current बच्चों इसका sixth unit है उसका name हमारे पास में है optics optics में हम दो chapters के बारे में study करेंगे optics का जो first chapter है that is 11 chapter वो है हमारे पास में ray optics और इसके अलावा अगर मैं second chapter यानि जो इसका next chapter है है chapter number 12 that is nature of light बच्चों जो हमारा seventh unit है मतलब जो next unit हमारे पास में है आप यहां देख सकते हैं नेम में इसका नेम बहुत इजी है और इसका chapter का नेम भी उसी के according ही है photoelectric effect of matter waves और यहां पर दोनों chapter और unit का नेम सेम है यानि photoelectric effect of matter waves बच्चों जो हमारे पास में eighth unit है eighth unit का नेम है atomic and nuclear physics देखिए इसका नेम के according ही chapter नेम भी यहां दे रखा है जो आपका 14th chapter है वो है atomic physics और उसके अलावा जो 15th chapter आपके पास आएगा वो होगा nuclear physics बच्चों जो ninth unit और 16th chapter है उन दोनों का नेम सेम है यानि की electronics यहां आपको electronics के बारे में काफी कुछ जानने को मिलेगा और electronic devices के बारे में भी यहां आप पढ़ सकेंगे बच्चों जो आपके पास में 10th unit है यहां पर 10th unit और 17th यानि लास्ट चैप्टर आपका है दोनों का नेम सेम है यानि की electromagnetic waves and communication and contemporary physics तो यहां पर electromagnetic waves के बारे में हम study करेंगे communication के बारे में study करेंगे and contemporary physics यानि कि आपके पास में जो logic gates हैं उनके बारे में भी आप study करेंगे आपके लिए यह बहुत ही चीज है कि आपके जितने भी chapters है वह continuously हम practice करवाते जाएंगे और सारे chapters continue चलेंगे तो continue channel पर बने रही है आपके अपने चैनल अनूप सिंग बैस पर और हां आपको updates मिलते रहेंगे सुरी थोड़ा delay हो जाता है उसके लिए सुरी अकेला हूं properly work करने के लिए क्योंकि अभी lockdown चल रहा है तो जो team है यानि रोशन सर साथ में है वो अभी साथ में मिलनी पाता है तो कुछ दिनों के बाद में आपको उनके वीडियो और मेरी वीडियो दोनों आपको अपने channel अन करकाइप करकाइप